दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr.CBSingh। और दोस्तों एक्चुअली कुछ इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस मेरे पास आए थे आप लोगों के, उनको मैं, मुझे ऐसा लगा कि आ, इसका जवाब देना बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कई सारे farmers हैं जो हमसे लगातार क्वेश्चंस पूछते हैं और मैं भी कोशिश करता हूं कि उनके आंसर्स दिए जाएं ताकि आप लोगों तक सही, सटीक और साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन पहुंच सके Dairy farmers, dairy farming से रिलेटेड। तो दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिए अपने किसान भाइयों के साथ। तो दोस्तों एक जो प्रश्न मुझे लगा बहुत इम्पोर्टेंट है, हालांकि मैंने इस पर पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप लोगों ने बहुत पसंद किया, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिस पर लगातार बात करने की आवश्यकता है, क्योंकि farmers में ढेर सारे कन्फ्यूज़न है इस सब्जेक्ट को लेकर। वो है कि क्या गाय को सरसों का तेल देना ठीक है। ये हैं गोपाल वत्स, इन्होंने एक्चुअली ये क्वेश्चन पूछा है, सर क्या गाय को सरसों का तेल देना ठीक है? दोस्तों एक्चुअली हमारे भारत में Dairy farmers लगातार मैं देखता हूँ कि जब उनका एनिमल कमज़ोर होता है या वो मिल्क में फ़ैट बढ़ाने के लिए अक्सर सरसों का तेल यूज़ करते हैं, और स्पेशली जो बफेलो farmers हैं वो बहुत ज़्यादा इसको यूज़ करते हैं। लेकिन मैंने देखा है जो ब्रीडर्स होते हैं जिनको सेल करना होता है तो एनिमल को वो मोटा तगड़ा करने के लिए, जिससे उसके शरीर पर चमक आ जाए और उसको आराम से वो उसको सेल कर पाएँ, उसको बेच सकें। लेकिन दोस्तों कुछ इसके वैज्ञानिक कुछ पक्ष हैं और आपको वो समझना बहुत इम्पोर्टेंट है। एक्चुअली ये जो पशु है स्पेशली गाय और भैंस, ये इनको हम रूमिनेंट्स बोलते हैं। इनके अंदर एक जो पेट होता है, जो बड़ा पेट जो होता है इनका, जिसको हम रूमेन बोलते हैं, उसके अंदर बहुत सारे माइक्रोब्स होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं जो उसके डाइजेशन में उसको मदद करते हैं, जिसके कारण एनिमल देखते हैं हम जुगाली करता है, जिसको हम बागोल भी बोलते हैं, और उसी जुगाली के कारण, उसी रूमेन के कारण वो जुगाली करता है और इस प्रोसेस के कारण वो कड़े से कड़े फाइबर को डाइजेस्ट कर पाता है, कड़े से कड़े रेशे को। उसी के कारण वो हरा चारा, सूखा चारा, इस तरह के जो फीड को भी वो मिल्क में कन्वर्ट कर देता है। ये बहुत बड़ी उसके अंदर पावर होती है। और लेकिन अब इसमें हमें समझने की बात ये है कि हमें उसका रूमेन का ध्यान, मतलब उसके जो सूक्ष्म जीवी हैं उसके अंदर उनका ध्यान हमेशा रखना होता है। तो इसी कड़ी में मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि अगर जो आप जो ऑयल देते हैं, कोई भी फैट देते हैं वो अगर उसकी जो टोटल जो डाइट में चार परसेंट पाँच परसेंट से अगर वो ऊपर होता है, चार पाँच प्रतिशत से अगर वो ऊपर जाता है, तो वो उसके लिए नुकसानदायक हो सकता है उन सूक्ष्म जीवों के लिए, उन माइक्रोब्स के लिए। ताकि अब अब इससे होता क्या है कि उसका डाइजेशन बिगड़ जाता है, मतलब फाइबर वो डाइजेस्ट नहीं कर पाता प्रॉपर। तो जब चार पाँच परसेंट से जब आप ऊपर अगर फैट देना होता है उसको, तो हम उसको रूमेन से बाईपास कर देते हैं, रूमेन से बाईपास कर देते हैं। लेकिन जो ऑयल है वो रूमेन से बाईपास नहीं होता, वो रूमन में होकर गुजरता है। तो उसके कारण क्या होता है कि वो फाइबर के ऊपर एक लेयर बना लेता है, और जब वो लेयर बना लेता है तो वो माइक्रोब्स जो होते हैं, जो जो वहाँ पे सूक्ष्मजीवी जो होते हैं, वो उस फाइबर को डाइजेस्ट नहीं कर पाते। और जब वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते तो कई बार उसके डाइजेशन में बहुत सीरियस प्रॉब्लम आती हैं। और ऐसी परिस्थिति में जब जहाँ पे लोग लंबे समय तक लगातार जो तेल का उपयोग करते हैं, वहाँ पे ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा परसिस्ट करती हैं। और एक तो ये कारण है, दूसरा ये है कि जब आप उसको सीधा ऑयल उसको पिलाते हैं तो कई बार जो मिल्क फैट है वो भी डिप्रेस हो जाता है। हमें लगता है कि ये एक हद तक कई बार हमें अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं, थोड़ा बहुत मिल्क फैट बढ़ भी जाता है, उसके कारण farmers को लगता है कि ये इससे फ़ायदा हो रहा है और वो उसको लगातार पिलाना स्टार्ट कर देता है। लेकिन दोस्तों एक जो उसकी जो प्राकृतिक जो प्रक्रिया है जिसको हम बोलते हैं डी नोवो सिंथेसिस, जो वो खुद फैट बनाता है शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स और मीडियम चेन फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल से, वो जो प्रोसेस है, वो जो प्रक्रिया है, वो उसको सप्रेस कर देता है, क्योंकि उसके अंदर ये सिग्नल जाता है कि ऑलरेडी बना बनाया फैट आ रहा है, तो वो जो डी नोवो सिंथेसिस है वो सप्रेस हो जाता है। और इसीलिए मिल्क डिप्रेशन की प्रॉब्लम, स्पेशली मैं गायों में बात करूं तो मिल्क डिप्रेशन की प्रॉब्लम आती है। इसीलिए हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा तेल पिलाने के बाद भी गाय का जो एच एफ है या गिर है या साहिवाल है, उनको तेल पिलाने के बाद भी फैट का जो जो बढ़ना चाहिए उसकी वजह वो उल्टा कम होने लग जाता है, क्योंकि वहाँ पे फैट डिप्रेशन देखने को मिलता है। दूसरा जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि जो एक्स्ट्रा जो फैट है वो उसकी बच्चेदानी में या जननांगों में वो डिपॉजिट होने लग जाता है, और उसके कारण वो कई बार वो एनिमल हीट पर नहीं आता या बार बार वो रिपीट होता है, कंसीव नहीं करता, क्योंकि उस पर एक एक्स्ट्रा लेयर बना लेता है वो। तो इसीलिए हम लोग हमेशा मना करते हैं कि अगर तीन चार परसेंट से आप ऊपर अगर जो फीड में अगर ऑयल देते हैं, फैट देते हैं, तो आपको हमेशा बाईपास माध्यम से यूज़ करना चाहिए। उसको बाईपास फैट के माध्यम से दीजिए ताकि वो रूमन को बाईपास कर जाए और उसके स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत में वो उपलब्ध हो जाए और वो उसको एब्जॉर्ब कर पाए। उससे आपको ये जो प्रॉब्लम है वो नहीं झेलनी पड़ेगी। तो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ, स्पेशली मैं गायों में बोलता हूँ।
क्योंकि जो बफेलो farmers हैं कई बार उनको लगता है कि सर हम तो काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों आपको नहीं पता आप यूज़ कर रहे हैं। लेकिन मैंने कई farmers के यहाँ जब मैं जाता हूँ तो मैंने जब उनसे पूछा कि भाई ये जो बफेलो है ये कब से कब जनी थी लास्ट टाइम, तो वो हमेशा बताते हैं सर ये छः महीने से हीट पे नहीं आई, एक साल से हीट पे नहीं आई। और ये इस प्रॉब्लम को वो नहीं समझ पाते कि कहीं कि कहीं ना कहीं ये ऑयल जो Feeding हमने गलत तरीके से कराई है वह भी एक बहुत बड़ा कारण इसका हो सकता है। तो इसलिए हम लोग मना करते हैं। और गोपाल जी, आप स्पेशली जो काऊ farmers हैं उनको बहुत सतर्क रहने की आवश्यकता होती है, क्योंकि जो काऊ है, जो गाय है, वो बहुत ही संवेदनशील होती है। तो आपको अगर ऑयल देना है तो आप नेचुरली दीजिए, जो ऑयल केक्स के माध्यम से दीजिए, जो ऑयल केक होते हैं जो फीड के माध्यम से जाने दीजिए उसको। और अगर उससे ऊपर आपको ऑयल और देना है तो आप उसको बाईपास फैट दीजिए, जिससे कि आपका पशु स्वस्थ रहेगा और जो मिल्क फैट भी बढ़ेगा वहाँ पे। और नॉर्मली हम देखते हैं कि जो बाईपास फैट है वो धीरे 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 जो काऊ farmers हैं उनमें बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है और उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है कि जो सरसों का तेल वाला जो कंसेप्ट है वो धीरे धीरे आपके दिमाग से क्लियर हो रहा होगा और आप लोग समझ रहे होंगे। दोस्तों जो दूसरा प्रश्न है वो है ये अंकित सूर्यवंशी जी, और इन्होंने पूछा है सर ग्रीन फॉडर की वैरायटीज़ के बारे में भी आप बताएं। तो अंकित जी, मैं एक्चुअली बहुत सारे टॉपिक्स कवर करता हूँ और उसमें आपका ग्रीन फॉडर भी है, ड्राई फॉडर भी है, breeding भी कर, कवर करूँगा और Nutrition मेनली मेरा सब्जेक्ट ही है। तो मैं डेफिनेटली एक वीडियो मैं ग्रीन फॉडर की जो वैरायटी हैं और कौन कौन सी वैरायटीज़ हैं, आपके लिए बहुत अच्छा कौन सा ग्रीन फॉडर रहेगा, उसको किस तरीके से आपको पूरा मैनेजमेंट करना है, वो मैं ज़रूर से उस पर भी बात करूँगा। तो आप यूँ ही हमारे साथ बने रहिए और डेफिनेटली जो मैं जो एक एक जो बात करता हूँ उसके पीछे कुछ ना कुछ साइंटिफिक एक बेस होता है, आ, उसी को लेकर मैं आ, हमेशा आपके सामने आता हूँ। दोस्तों कई सारे farmers हैं अभी भी जो मैंने इससे प्रश्न, जो पहले वाला जो प्रश्न था जिस पे मैं बात कर रहा था सरसों का तेल, कई लोग मुझसे बोलते हैं सर हम तो बहुत टाइम से यूज़ कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों याद रखिए ब्रीड चेंज हो रही है। स्पेशली मैं काऊ farmers के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित होता हूँ। कई बार वो गलत प्रैक्टिस अपना कर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे नए नए लोग इस बिज़नेस में आ रहे हैं, dairy farming business में। उनके बहुत सारे सवाल आते हैं, बहुत सारे प्रश्न वो पूछते हैं और किस तरीके से साइंटिफिक तरीके से वो इस बिज़नेस को कर रहे हैं। मुझे हैरानी होती है कि इतनी जागरूकता, इतनी अवेयरनेस इस क्षेत्र में बढ़ती जा रही है। तो दोस्तों हम सब का एक ये कर्तव्य है, ये फ़र्ज़ है कि हम हमेशा सही इन्फॉर्मेशन farmers तक पहुंचाएं और उनको सही तरीके से गाइड करें, और उसके पीछे कुछ ना कुछ साइंटिफिक लॉजिक होना बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि dairy farming एक्चुअली ऐसा बिज़नेस है कि कई बार बहुत सारे लोग एक्चुअली उनको लगता है कि शायद यही सही है, लेकिन उसका कोई साइंटिफिक बेस नहीं होता, तो कई बार वो प्रॉब्लम में डाल सकता है एक्चुअली हमारे बहुत सारे Dairy farmers को। तो दोस्तों यूं ही हमारे साथ बने रहिए और मैं लगातार लेकर आता रहूँगा आपके लिए सही सटीक और साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों यूं ही आप मुझसे प्रश्न पूछते रहिए, और जाइए कमेंट बॉक्स में अपना प्रश्न टाइप करिए, मैं कोशिश करूंगा कि उसका भी जवाब लेकर आपके सामने आ सकूं। तो दोस्तों यूं ही साथ बने रहिए। जय हिंद।